नमस्कार, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हिंदी साहित्य के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ। ये प्रश्न आपके TGT, PGT, NET, JRF परीक्षा के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है। हो सकता है इन्हीं प्रश्नों में से कुछ प्रश्न आपको इन परीक्षाओं में देखने के लिए मिले, तो इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। आइए प्रश्नों के क्रम को शुरू करते हैं। प्रश्न है, काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई थी। तो काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा है? तो रामविलास शर्मा भारत में अंग्रेजी राज्य और मार्क्सवाद के लेखक हैं। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निराला की साहित्य साधना आलोचना कृति के कितने भाग हैं? तो इस आलोचना कृति के तीन भाग हैं। निराला की साहित्य साधना आलोचना कृति के तीन भाग हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस कृति के लेखक रामविलास शर्मा है? तो रामविलास शर्मा भाषा और समाज कृति के लेखक हैं। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भाषा और समाज पुस्तक के लेखक हैं। तो भाषा और समाज पुस्तक के लेखक रामविलास शर्मा है। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के लेखक हैं। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के लेखक रामविलास शर्मा है। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के लेखक हैं। वही प्रश्न रिपीट हुआ है, तो इसके लेखक हैं डॉक्टर रामविलास शर्मा। अगला प्रश्न है, भारतेंदु युग और हिंदी भाषा की विकास परंपरा के लेखक हैं। तो रामविलास शर्मा भारतेंदु युग और हिंदी भाषा की विकास परंपरा के लेखक हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा नहीं है? तो भाषा और समाज, नई कविता और अस्तित्ववाद, भारत में अंग्रेजी राज और मार्क्सवाद, कविता के नए प्रतिमान। तो इनमें से किसके लेखक रामविलास शर्मा नहीं है? ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, कविता के नए प्रतिमान। अगला प्रश्न है, भारतीय साहित्य की भूमिका के लेखक हैं। तो भारतीय साहित्य की भूमिका के लेखक रामविलास शर्मा है। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। देखिए, आज के इन प्रश्नों में सात से आठ प्रश्न रामविलास शर्मा से संबंधित है।
तो इसलिए इन प्रश्नों को भी आप हल्के में ना लें, क्योंकि प्रश्न अलग-अलग तरीके के हैं। अगला प्रश्न है, रूप तरंग किसका काव्य संग्रह है? तो रूप तरंग रामविलास शर्मा का काव्य संग्रह है। तो इसे याद रखना है कि रामविलास शर्मा के द्वारा रचित रूप तरंग जो रचना है वह काव्य संग्रह है। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना नामक आलोचनात्मक कृति के लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी आलोचनात्मक नामक कृति के लेखक रामविलास शर्मा है। डॉक्टर रामविलास शर्मा ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पुस्तकों में से लक्ष्मीकांत वर्मा की लिखी कौन सी पुस्तक है? तो लक्ष्मीकांत वर्मा की लिखी पुस्तक है नई कविता के वर्तमान। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक रचना पात्र साहित्य के अंतर्गत नहीं है, वह है। तो पात्र साहित्य के अंतर्गत नहीं है मेरे संधि पत्र। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अक्षर अक्षर यज्ञ किसके पात्रों का संग्रह है? अक्षर अक्षर यज्ञ ये धर्मवीर भारती के पत्रों का संग्रह है। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चिट्ठिया हो तो हर कोई बाँचे किसके पत्रों का संग्रह है? तो चिट्ठिया हो तो हर कोई बाँचे ये फणीश्वरनाथ रेणु के पत्रों का संग्रह है। फणीश्वरनाथ रेणु के मैला आंचल में एक गीत भी था कि चिट्ठिया हो तो हर कोई बाँचे, भाग्य न बाँचे कोई, सजनवा बैरी हो गई। तो अगर आप फणीश्वरनाथ रेणु के मैला आंचल पढ़े होंगे तो आपको ये पंक्तियाँ याद आ गई होगी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लाल तारा के रचनाकार हैं। तो लाल तारा के रचनाकार राम वृक्ष बेनीपुरी हैं। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, राम वृक्ष बेनीपुरी। अगला प्रश्न है, कैदी की पत्नी कृति के लेखक हैं। तो इस कृति के लेखक राम वृक्ष बेनीपुरी हैं। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अपनी केवल धार काव्य संकलन के रचनाकार हैं। तो इस काव्य संकलन के रचनाकार अरुण कमल हैं। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, अरुण कमल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य संकलनों में से किसके कवि अरुण कमल हैं?
तो अपनी केवल धार के कवि अरुण कमल है, ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नए इलाके में किसकी काव्य कृति है? तो नए इलाके में ये काव्य कृति अरुण कमल की है, ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मुक्तिबोध की आत्मकथा के लेखक हैं। तो मुक्तिबोध की आत्मकथा के लेखक विष्णु चंद्र शर्मा है, ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ऑन द सबलाइम किसकी रचना है? तो यह जो रचना है वो लोजाइनस की है, ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, लोंजाइनस। अगला प्रश्न है, समय के आरोही क्रम में कौन सी रचना पहले आई है? तो समय के आरोही क्रम में जो रचना पहले आई है उसका नाम है अंधेर नगरी। अंधेर नगरी इसका समय है अठारह सौ इक्यासी। त्यागपत्र इसका समय है उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस। आत्मनेपद उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ साठ। और तुम चंदन हम पानी ये उन्नीस सौ छिहत्तर। तो इस प्रकार से रचना क्रम में सबसे पहले अंधेर नगरी रचना की गई है सन अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। और अंधेर नगरी के लेखक भारतेंदु हरिश्चंद्र है। त्यागपत्र ये जैनेन्द्र कुमार इसके लेखक हैं। आत्मनेपद जिसके लेखक अज्ञेय हैं। तुम चंदन हम पानी जिसके लेखक विद्यानिवास मिश्र है। तो इस प्रश्न के साथ साथ आपने और चार प्रश्नों के बारे में जाना और उन चार प्रश्नों के से संबंधित किसका समय क्या है और किसके लेखक कौन है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह जो विश्लेषण होता है प्रश्नों का, ये आपको पसंद आता होगा, क्योंकि कई बार ऑब्जेक्टिव प्रश्न बहुत सारे चैनल पे कराया जाता है, लेकिन हर प्रश्न का विश्लेषण नहीं किया जाता है। तो मुझे ऐसे जो प्रश्न लगते हैं कि इसका विश्लेषण करना चाहिए तो मैं इसे ज़रूर करती हूँ कि जिससे आपको कम समय में ज़्यादा फ़ायदा मिले। चलें बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित साहित्यकारों में से सबसे कम आयु किसकी रही? तो देखिए यहाँ पर साहित्यकार में जयशंकर प्रसाद है, गजानन माधव मुक्तिबोध है, प्रेमचंद्र है और भारतेंदु हरिश्चंद्र है। ये सभी के सभी जो लेखक हैं किसी ने साठ वर्ष को पूर्ण नहीं किया था। इसमें सबसे कम आयु भारतेंदु हरिश्चंद्र की थी, इनकी आयु थी पैंतीस साल।
पैंतीस साल भारतेंदु की। और गजानन माधव मुक्तिबोध इनकी आयु थी सैंतालीस वर्ष। जयशंकर प्रसाद ये अड़तालीस वर्ष इनकी आयु, अड़तालीस वर्ष इनकी उम्र थी। और प्रेमचंद्र ये छप्पन साल। इन सभी साहित्यकारों ने इतना उम्र ही अपने जीवन का इस धरती पर जिया। जयशंकर प्रसाद 48 साल की उम्र में इनका निधन हो गया। प्रेमचंद्र का भी वैसे ही और गजानन माधव मुक्तिबोध का भी सैंतालीस वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ। भारतेंदु हरिश्चंद्र का भी 35 वर्ष की उम्र में निधन हुआ। तो इनके साहित्यकारों में से सबसे कम आयु जो था वो भारतेंदु हरिश्चंद्र का था। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। भारतेंदु महज 35 वर्ष की उम्र में ही मृत्यु को प्राप्त हुए। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, रचना यदि जीवन के अर्थ का विस्तार करती है तो आलोचना रचना के अर्थ का। यह कथन इनमें से किस आलोचक का है? तो यह जो कथन है वह रामस्वरूप चतुर्वेदी आलोचक का है। रामस्वरूप चतुर्वेदी ये आलोचक हैं। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, काव्य संसार के प्रति कवि की भाव प्रधान मानसिक प्रतिक्रियाओं की कल्पना के ढांचे में ढकी हुई श्रेय की प्रेम रूपा भावोत्पादक अभिव्यक्ति है। काव्य की यह परिभाषा देने वाले विद्वान है। तो यह जो विद्वान है वो कोई और नहीं बाबू गुलाब राय हैं। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बाबू गुलाब राय। अगला प्रश्न है, चींटी से लेकर हाथी पर्यंत सभी पर कविता हो सकती है, यह कथन किस विद्वान का है? तो यह कथन महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का है। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, महावीर प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न है, जिस तरह हम बोलते हैं उस तरह तू लिख और उसके बाद भी हमसे बड़ा तू दिख, उपयुक्त पंक्तियों के रचनाकार हैं। तो इस पंक्तियों के रचनाकार भवानी प्रसाद मिश्र हैं। भवानी प्रसाद मिश्र की यह पंक्ति 1930 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी हुई थी। उनके कविता में, जिस कविता का शीर्षक था कवि, कवि शीर्षक से इनकी एक कविता है जिसमें यह पंक्ति लिखी गई है और उस कविता का प्रकाशन 1930 ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का ऑप्शन चौथा उत्तर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जो हो मैंने आप कई बेर परिश्रम किया कि खरी बोली में कुछ कविता बनाऊं, पर वह मेरे चिंता अनुसार नहीं, यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है वह भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। भारतेंदु हरिश्चंद्र, ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा।
आज के इस वीडियो में इतना ही, बस मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक Hindi Sadhan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको TGT, PGT, NET, JRF के साथ साथ हिंदी व्याकरण के भी बीच बीच में क्लास कराए जाते हैं। अगर आप सभी का यह इच्छा हो तो हम पहले व्याकरण के ही क्लास को कवर कर लेंगे, उसके बाद प्रैक्टिस सेट के तरफ आगे बढ़ेंगे, वरना मैं तो सप्ताह में एक या दो ऐसे करके व्याकरण के वीडियो बनाती ही हूँ। तो वीडियो आपको कैसा लगा यह हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं।